स्वागत है आपका Jyotish Vastu Aur Upaya के चैनल पे। बात करेंगे सूर्य के गोचर की। सूर्य महाराज राशि परिवर्तन कर रहे हैं और ये तुला राशि में आ रहे हैं 18 अक्टूबर को। यहाँ पे ये 17 नवंबर तक विराजमान रहेंगे। तो वृश्चिक राशि वालों को क्या परिणाम देंगे? वृश्चिक राशि के कैरियर भाव के मालिक हैं और ये जा रहे हैं इनके बारहवें घर में। कहाँ रखनी है सावधानी और कब मिलेगा फ़ायदा? डेट वाइज हम चर्चा करेंगे कि किस तारीख के हिसाब से क्या सावधानी रखनी है। चैनल पे पहली बार आए हैं तो आपसे विनम्र अनुरोध है कि कमेंट में जय माता दी, जय श्री राम अवश्य ही लिखिए। वृश्चिक राशि मंगल प्रधान राशि है और सूर्य देव हमारी आत्मा के कारक होते हैं। हमारे मान सम्मान, गुरूर, कार्य क्षेत्र, हमारे इज्जत सभी के कारक सूर्य है आत्मा के साथ साथ। और ये हो रहे हैं नीच के। नीच के इसलिए हो रहे हैं क्योंकि ये शुक्र की राशि में जा रहे हैं। स्वयं तो ये अग्नि तत्व की राशि है, सूर्य अग्नि तत्व के कारक है और ये जा रहे हैं वायु तत्व की राशि में। तो जब आग को हवा का साथ मिलता है तो वो और ज़्यादा तेज़ हो जाती है। इस कारण से आप देश दुनिया में देखेंगे कि काफ़ी विध्वंसक घटनाएँ इस गोचर के अंदर हो सकती है। बम वाली, आग वाली, इन चीज़ों से सभी राशि वालों को साव, सभी लोगों को और सभी राशि वालों को सावधान रहना चाहिए। अब वृश्चिक राशि वालों के ये दसवें घर के मालिक है। दसवां घर होता है हमारा कैरियर का, हमारी नौकरी का, हमारे व्यवसाय का और साथ ही साथ वो चीज़ें, वो काम जिनसे हम अपनी आय प्राप्त करते हैं। तो इस गोचर के अंदर चंद्र सूर्य तो रहेंगे बारहवें घर में, साथ में उनको केतु का साथ मिल रहा है जो कि तीस अक्टूबर तक उनको मिलेगा। उसके बाद मंगल भी वहीं विराजमान हो रहे हैं और बुध भी। चार चार ग्रहों का क्या परिणाम आएगा वृश्चिक राशि वालों के लिए? मन और मस्तिष्क पूरी तरह से आपका एक ही दिशा में कार्यरत रहेगा कि कैसे आय बढ़ाएँ, कैसे इनकम बढ़ाएँ। आपके दिमाग में कई तरह के इनकम जनरेट करने के आइडिया आएँगे और बहुत ही आपकी क्रिएटिविटी बढ़ने वाली है। आपकी मनोकामना और आपकी महत्वाकांक्षा दोनों यही होएगी कि नौकरी में कैसे प्रमोशन हो, कैसे आप इनकम को बढ़ाएँ और कैसे व्यापार को अपने बढ़ाएँ। अब ये जो गोचर आपके लिए होने जा रहा है बारहवें घर के अंदर, तो सबसे पहला तो ये गोचर आपको ये देगा कि आपके खर्चे बढ़ेंगे, क्योंकि खर्चा तो होगा ही और आपको खर्चा करना ही पड़ेगा क्योंकि खर्च के घर में जा रहे हैं। और ये जो बारहवां घर होता है हमारे खर्चों का भी होता है, विदेश यात्रा का भी होता है, साथ में साथ हमारे बेडरूम का भी यही घर है। तो राजा जा रहे हैं बारहवें घर में, तो आपको नींद की कमी रह सकती है। साथ ही साथ इस गोचर के अंदर आपको विदेश से संबंधित कार्य बहुत ही सावधानी के साथ करना चाहिए। सूर्य महाराज जब नीच के होते हैं यहाँ पे तुला में जाके, तो जब भी वो नीच के होते हैं तो जिन जिन चीज़ों के कारक है उन उन चीज़ों में परेशानी आती है, क्योंकि ये हमारे आत्मसम्मान के और हमारी नौकरी के कारक हैं, तो आपको प्रॉब्लम इस गोचर के अंदर आएगी।
जॉब का भी मालिक यही है, इस कारण से जॉब के अंदर आपके ये आपको सावधानी रखनी है जॉब के अंदर कि आपको जॉब बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है। अगर आप जॉब में बदलाव करने की सोच रहे हैं तो बिल्कुल भी इस गोचर में बदलाव करने की आप दिमाग में ही ख्याल न लाए। जो भी चल रहा है उसको आप चलने दें, क्योंकि आपको अधिकारियों और उच्च अधिकारियों दोनों से प्रॉब्लम होएगी। अब हम डेट वाइज चर्चा करते हैं कि किस तारीख को क्या आपको रखनी है सावधानी। ये जो गोचर हो रहा है 18 अक्टूबर को स्टार्ट होएगा ये गोचर, और तीन चार ग्रह वहाँ पे साथ में रहेंगे। साथ ही इसके ऊपर राहु की दृष्टि भी रहेगी, गुरु की दृष्टि भी रहेगी। तो 18 अक्टूबर से लेके 24 अक्टूबर ये जो छः दिन का टाइम है ये आपके लिए अच्छा है, क्योंकि इस समय चलेंगे मंगल के चित्रा नक्षत्र में। तो जैसे 18 अक्टूबर का टाइम आएगा आपके काम बनेंगे, आपके नौकरी व्यवसाय से संबंधित कार्य बनेंगे। आपको हर तरफ से अपना व्यवहार लचीला बनाना है, क्योंकि पैसे तो आपके खर्च होंगे, परंतु अगर आपने व्यवहार लचीला बना लिया तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया ये गोचर होने वाला है। काम कारोबार में उन्नति होएगी, हो सकता है आपकी नई जॉब भी लग जाए इस गोचर के दौरान, और मामा पक्ष से भी आपको लाभ होएगा। आपके जितने भी कार्य हैं व्यापार से रिलेटेड वो बनेंगे। गवर्नमेंट जॉब में है तो आपको फ़ायदा होएगा। कपड़े, टेक्सटाइल, बड़ी ऑटोमोबाइल कंपनी या बड़ी कंपनियों में कार्यरत है, प्रशासन में है, राजनीति में है, नेता है, अभिनेता है, सभी के लिए ये गोचर जो 18 अक्टूबर से 24 अक्टूबर का जो टाइम है छः सात दिनों का, उसमें आपको बहुत उन्नति देखने को मिलेगी। कार्य व्यापार के लिए आप योजनाएं बनाएंगे। अभी तक आप बहुत सारी योजनाएं बना रहे थे व्यापार के लिए, स्टार्टअप के लिए, किसी भी तरह की योजना प्रोजेक्ट बनाने में बिजी थे, परंतु वो लागू नहीं हो पा रही थी। तो इस इन छः दिनों में आप उनको लागू कीजिए, इस समय आपको बेहतर स्थिति मिलेगी। अब बात करते हैं हम अगले दिनों की, जिसमें रहना है बेहद सावधान। तो वो है 25 अक्टूबर से लेके 7 नवंबर। ये जो 15 दिन का टाइम है ये आपको बहुत ही सावधानी के साथ बिताना है, क्योंकि जब सूर्य नीच के होते हैं तो बहुत सारी प्रॉब्लम कार्य क्षेत्र में देते ही देते हैं, और वो जो प्रॉब्लम आएगी वो इसी समय आएंगे जब ये चलेंगे राहु के नक्षत्र में। तो 25 अक्टूबर या 24 अक्टूबर से ही आप शाम से सावधान हो जाएं, और ये सावधानी रखनी है 7 नवंबर तक। 6 नवंबर की रात या सुबह से ही आपको थोड़ा सा रिलैक्स मिलेगा, परंतु 7 नवंबर तक का टाइम देखिए आप, राहु की दृष्टि भी है और राहु के नक्षत्र में भी चल रहे हैं। तो एक तरह से कहते हैं ना कि जिस प्रकार से आंधी तूफान आते हैं तो कौन बच जाता है, कोई भी नहीं बचता है। बचता सिर्फ वही है जो झुक जाता है और जो ढल जाता है। जिस प्रकार से आंधी तूफान में बड़े-बड़े पेड़ उखड़ जाते हैं और छोटी सी घास उखड़ नहीं पाती क्योंकि वो लचीली होती है और वो झुक जाती है। तो इस समय आपको सिर्फ यही ध्यान रखना है कि आप आपको अपना व्यवहार बिल्कुल लचीला लचीला बनाना है, वरना आपके बने बनाए कार्य सारे बिगड़ जाएंगे। वाणी में आप दोष न लाने दें, बॉस की हाँ में हाँ मिलाएं वर्क, क्योंकि ये नौकरी के ही कार्य का है। आपके सूर्य पाँच दसवें घर के मालिक हैं, दसवां घर वैसे भी नौकरी का होता है, तो आपका बॉस आपसे असंतुष्ट रह सकता है, आपको डांट फटकार मिल सकती है, आपके कार्यों से उसको असंतुष्टि हो सकती है, परंतु आप बॉस का, उच्च अधिकारियों का विरोध बिल्कुल भी न करें, क्योंकि बॉस इज़ ऑलवेज राइट। आप हो सकता है राइट हो, परंतु boss is always right, boss तो हमेशा ही सही रहता है। आप अभी सही हो तो आपकी बात नहीं सुनी जाएगी। आप ये मान के चलिए कि मुझे नौकरी पे डटे रहना है, और ऑफिसर है डांटता रहता है, वो नहीं डांट रहा, गृह गोचर उनसे आपको डांट पिलवा रहे हैं या गृह गोचर उनको आपसे असंतुष्ट करा रहे हैं, आप ये मान के चलिए। तो किसी भी तरह से नौकरी छोड़ने की और बदलाव की ओर न जाए, परेशानियां आएगी, डरे नहीं, डटे रहें। ये, ये इस गोचर का जो टाइम है पंद्रह दिन का, चौबीस अक्टूबर से लेके सात नवंबर तक का, आपको उस घास की तरह बढ़ना है जो हर परिस्थितियों में अपने आप को ढल जाती हैं। और वाणी ही आपका इस समय बिगाड़ करेगी, क्योंकि वाणी से ही आप चीज़ों को काटेंगे और वाणी से ही आप अपने इनकम के रास्ते भी बंद कर सकते हैं और लोगों को भी आप अपने से दूर कर सकते हैं। इस चीज़ का आप विशेष करके ध्यान रखें। घटना दुर्घटना का भी, चोट लगने का भी भय बना हुआ है। बिजली से बच के चले, आग से बच के चले। अगर आप महिला हैं, घर में कार्य करती हैं रसोई का, तो आपको अग्नि से बच के चलना है। साथ ही साथ पाँव में चोट लगने का डर है और गर्दन पे भी चोट लगने का डर है। इस चीज़ का आप इन पंद्रह दिनों में ध्यान रखें। अब अगला जो टाइम आ रहा है वो टाइम बढ़िया है। वो टाइम शुरू होएगा सात नवंबर से। तो सात नवंबर से जो टाइम शुरू होएगा वो बेस्ट टाइम शुरू होएगा इस गोचर का, जब ये चलेंगे विशाखा नक्षत्र में। विशाखा नक्षत्र है गुरु का। गुरु के नक्षत्र में जब भी सूर्य महाराज जी चलते हैं, क्योंकि गुरु और सूर्य की मित्रता है, तो इस कारण से आपको बहुत ही अच्छा फ़ायदा मिलेगा। आपको जितने भी शत्रु अभी पंद्रह दिन से आपके जागृत थे, उन शत्रुओं को आप शांत करने का बिल्कुल भी प्रयास न करें। वो जैसे ही आपके सात नवंबर की तारीख आएगी, अपने आप ही शत्रु सारे समाप्त हो जाएंगे। जो शत्रु चौबीस अक्टूबर से लेके छः नवंबर तक आपको परेशान कर रहे थे, आपके खिलाफ चाहे ऑफिस के अंदर हो, वर्क प्लेस पे हो, व्यापारी हो, कॉम्पिटिटर आपको परेशान कर रहे थे, तो ये मान के चलिए कि उनको उनको आप बिल्कुल भी जवाब ही नहीं दें उनको, क्योंकि जैसे ही सात नवंबर आएंगे सारे शत्रु हताश हो जाएंगे, गायब हो जाएंगे आपके जीवन से और आपकी चलने लग जाएगी। कार्य क्षेत्र में आप ज़बरदस्त उन्नति करेंगे और वो डेट है सात नवंबर। सात नवंबर से लेके सत्रह नवंबर, ये दस ग्यारह दिन है, इसमें आप बहुत ही बेहतर परिणाम सूर्यदेव आपको देंगे। आपका मान सम्मान भी बढ़ेगा, इज्जत भी बढ़ेगी, साथ ही कार्य क्षेत्र में आपकी उन्नति होगी। आप व्यापारी हो, नौकरी पेशा हो, प्राइवेट जॉब हो, गवर्नमेंट जॉब हो, राजनीति में हो, आपका सिक्का चलने वाला है। इस समय आपको जो परेशानी थी वो परेशानियां काफ़ी हद तक कम हो जाएगी और हो सकता है आपकी, अगर आप बेरोजगार हैं तो आपको कोई जॉब लग जाए।
तो अवश्य आप इस डेट्स के हिसाब से अपने आप को ढालें और डेट के हिसाब से ही अपने उपाय करें। अभी उपायों की भी मैं चर्चा करूंगी, वीडियो को आप पूरा देखा करिए क्योंकि बीच बीच में मैं महत्वपूर्ण बातें बताती हूँ जो भूल जाती है। अब इस समय आपको मामा जी से, आपके मामा जी सपोर्ट करेंगे काम कारोबार व्यापार में अगर वो है तो, और साथ ही साथ तीस अक्टूबर के बाद आपको थोड़ी सी राहत इस गोचर में मिलेगी जब राहु देव आपकी राशि को छोड़, ये मेष राशि को छोड़ देंगे। तो तीस अक्टूबर से समय हल्का सा सुधरेगा, धीरे धीरे सुधरता हुआ सात अक्टूबर, सात, तीस नवंबर, तीस अक्टूबर को सुधरेगा, माफ़ कीजिएगा, तीस अक्टूबर से समय सुधरना शुरू होएगा जो सात नवंबर तक अच्छा खासा सुधर जाएगा। आप में ऊर्जा और शक्ति भी काफ़ी रहेगी और आप अपने कार्य क्षेत्र में जागृत रहेंगे और कार्य क्षेत्र को आय बढ़ाने की ओर आपका फोकस रहेगा और आर्थिक उन्नति इस समय आप कर सकते हैं। प्रेम संबंधों को पूरे गोचर काल में संभालने की बेहद ज़रूरत है क्योंकि सूर्य जब भी बारहवें घर में जाते हैं प्रेम संबंधों में भी थोड़ी सी अग्नि की सी तपत आ जाती है, यानी कि डिफरेंस ऑफ ओपिनियन आपके और आपके लव पार्टनर के रह सकते हैं। वृश्चिक राशि वाले काफ़ी अच्छी तरह से अपने संबंधों को चलाते हैं, तो इसी तरह से आप अपने लव एंड रिलेशनशिप के संबंधों को चलाइए, आपको इस गोचर में फ़ायदा अवश्य ही होगा। थोड़ा समय का गोचर है, रिश्तों को थोड़ा सा संभाल लीजिए, उसके बाद आपके अच्छा टाइम शुरू हो रहा हो ही रहा है जब सूर्य सत्रह नवंबर को इस राशि को छोड़ देंगे। जॉब से रिलेटेड जितने भी काम है आप कर सकते हैं, सात नवंबर के बाद आपको अच्छी उसमें प्रगति देखने को मिलेगी। किसी भी तरह का आपको कोई एक्सेप्टेशन कर एक्सेप्ट कर रहे हैं आप कोई चीज़ को, व्यापार में कोई प्रस्ताव एक्सेप्ट कर रहे हैं, नौकरी में कोई एक्सेप्ट कर रहे हैं, तो ये मान के चलिए कि 25 अक्टूबर से लेके सात नवंबर तक आपको उस पर ज़्यादा विचार नहीं करना है, उसको एक्सेप्ट भी नहीं करना है और उसके पेपरों पे साइन भी नहीं करना, क्योंकि राहु के नक्षत्र में चलेंगे इन पंद्रह दिन तो आपको परेशानी बाद में होएगी। उस समय तो आपको वो प्रपोजल अच्छा लगेगा परंतु बाद में परेशानी होएगी। स्थिति पूरी तरह से क्लियर होएगी सात नवंबर को, तो अच्छा है आपका सात नवंबर के बाद का टाइम। ध्यान रखना है बस आपको अपने पाँव का, आग से डर, आग से और अग्नि से आपको बच के रहना है। वृश्चिक राशि वालों के जो सूर्य का गोचर होएगा ये इनको आनंद मंगल कर देगा अगर वो विनम्र रहे, अपने ईगो को त्याग दिया, अपनी अकड़ को उन्होंने त्याग दिया। तो अब चर्चा करते हैं उपाय। चैनल पे अगर आप पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट करके अवश्य बताइए आपको ये वीडियो कैसा लगा। पूरे गोचर के अंदर सूर्य की आराधना अवश्य ही करें। सूर्य आराधना से जुड़िए, सूर्य उदय से पहले उठिए, सूर्य के बीज मंत्र का जाप कीजिए, आदित्य हृदय सूत्र का पाठ कीजिए। साथ ही साथ सूर्य आराधना के साथ ही साथ सूर्य गायत्री मंत्र का भी आप जाप कर सकते हैं और गाय की सेवा अवश्य ही कीजिए। देसी गाय जो होती है जिसके पीठ के ऊपर बड़ा सा कुबड़ शिवलिंग सा बना रहता है, उस गाय को गुड़ और रोटी अवश्य खिलाएं, इससे भी सूर्यदेव पक्ष में हो जाते हैं। और हनुमान चालीसा का पाठ आपको करना ही है क्योंकि आप मंगल प्रधान राशि है, इससे आपको फायदा होगा। तो बने रहिए चैनल पे। धन्यवाद।